देश दुनिया के इतियास में एक दिसंबर का दिन कई घटनाओं का गबाह बना। आज के दिन भारतिय साइनीक मेजर सैतान सिंग के जन्म समेथ कई बड़ी घटनाएं घटीं। हम आपको अपने चैनल के माद्यम से इन घटनाओं की एहमियस से रुभरू करवाएंगे। 1640 में आज ही के दिन इस्पेन से साथ बरसों की गुलामी के बाद पुर्तगाल स्वतंत्र हुआ था। भारत के प्रशिद्य शोतंत्रता सेनानी, सिक्षाविद, पत्रकार और लेखक, काका कालेलकर का जन्म आजी के दिन 1885 में हुआ था। भारत के सच्चे देशवक्त, क्रांतिकारी, पत्रकार और समाज सुधारक, राजा महंदर प्रताप का जन्म आजी के दिन 1886 में हुआ था। भारत के प्रशिद्य क्रांतिकारियों में से एक अनंता सिंग का जन्म आजी के दिन 1903 में हुआ था। परंबीर चक्र से सम्मानित भारतिय साहिनिक मेजर शैतान सिंग का जन्म आज ही के दिन 1924 में हुआ था प्रिशिद भारतिय चिकिसक गुरु कुमार बाल चंद्र पारूलकर का जन्म आज ही के दिन 1931 में हुआ था आजी के दिन 1923 में कोलकाता और ठाका के बीच विमान सेवा की शुरुआत हुई थी। भारत की प्रशिद्य समाज सेविका मेधा पाटेकर का जन्म आजी के दिन 1904 में हुआ था। आजी के दिन 1925 में अमेरिकी राज अलबामा में एक काली महिला को फिसलिये ग्रफतार कर लिया गया था क्योंकि उन्होंने बस में अपनी सीट एक गोरे आदमी के लिए खाली करने से इंकार कर दिया था। 1969 में आजी के दिन अंटार्क्टिका के शांती पूर बैग्यानिक इस्तेमाल के लिए बारह राश्ट्रों ने संधी पर हस्ताक्षर किये थे। आजी के दिन 1963 में नगालेंड को भारत का सोलमा राज्य बनाया गया था। इस्राहिल के संस्थापक और पहले प्रधान मंत्री डेविड बेन गुरियन का निधन आजी के दिन 1973 में 87 साल की उम्र में हुआ था। भारत की महिला स्वतंतरता सेनानी एवं राज नीतिक सुचेता क्रपलानी का निधन आजी के दिन 1974 में हुआ था। भारत के पहले प्रदानमंतरी जवारलाल नेहरू की बहन तथा महिला स्वतंतरता सेनानी विजे लक्षमी पंडित का निधन आजी के दिन 1990 में हुआ था। आजी के दिन 2001 में अफगानिस्तान कंधार एरपोर्ट पर तालिबान विरोधी कबालियों ने कबजा कर लिया था। आजी के दिन 2008 में हुआ था। आज के इतियास में बस इतना ही कल का इतियास लेकर पुना आजिर होंगे। नमस्कार आजिर होंगे। आजी के दिन 2002 में भी दो आजिर होंगे। आजिर होंगे।